हेलो फ्रेंड्स मैं हिमानी शिर्मा आज एक नए टोपिक के साथ आपके सामने हूँ और आज मैं पढ़ाने जा रहे हूँ स्ट्रेयर केस मेथड यानि स्ट्रेयर केस का पिक्षर क्याते पैयार किया जाता है Staircase, Leap Tournament का एक पार्ट है, आपको बता है कितने टाइप्स होते हैं, Leap Tournament के टू टाइप्स होते हैं, Single and Double, तो जो Single होते हैं, उसकी जो 3 पार्ट होते हैं, वो है आपके Cyclist Method, Staircase Method और Tabular Method, तो आज हम पढ़ रहे हैं Staircase Method, और हमने लास्ट वीडियो में सीखा था कि Cyclist Method कैसे बनाते हैं, कैसे उसका picture तयार करते हैं, तो बच्चो आज हम लोग बना रहे हैं Staircase Method कि उसका picture कैसे ड्रॉ करते हैं, तो देखिए, सबसे पहरे हैं की Conditions क्या रहे हैं, दो पॉइंट्स में आपको important बताऊंगी, वो आप note कर लीजिएगा, नो बाय कंडिशन, यानि की Staircase में कोई बाय की Condition नहीं होती है, इसमें बाय नहीं दी जाती है, second, no separate condition for odd or even numbers, यानि की कोई FTV Condition नहीं होती है, इसमें की odd number के लिए अलग तरीके से fixture तयार होगा, और even number के लिए अलग से fixture तयार होगा, जैसे हमने नोकाउट में भी देखा था, की अगर हमारा odd number है, तो हम उसमें formula अलग लगाते हैं, then, signing letter में आपने देखा, की जड़ हम उसका fixture बना रहे हैं, तो बाय को fix करते हैं, नहीं तो हम जो एक टीम होती है, उसे fix कर देते हैं, ठीक है, तो इसमें, no by condition, no separate condition for order, even numbers, आगे चलते हैं, यहां पर हमारी टीम में दी हुई है, 7, आप देखोगी कि जो आपके exams में आएगा, वो छोटी ही टीम में आती हैं, जिस तरिके से 7, 8, 9, यह छोटी टीम ही आपको दी चाहेगी, तो आगे हम देखते हैं कि इसकी matches की संख्या, कैसे निकालते हैं हम match की संख्या, देखिए, total number of matches is equal to n, bracket n-1 upon 2, 6 into, 7 into 6 upon 2 is equal to 42 upon 2, that is 21, यानि कि जो हमारे matches होने वाले हैं, उनकी संख्या जो आने वाली है, वो कितने आने वाली है, 21, ठीक है, उसकी बाद हम बात करते हैं, total number of rounds, इसका जो formula है, n-1, उसका जो 7-1, that is 6, यानि कि जो हमारे rounds होने वाले हैं, वो कितने होने वाले हैं, 6 होने वाले हैं, तो अब हम द इस्के फॉर्मुले में कुछ डिफ्रेंट्स है, जो षिंगल लीग होते हैं हुसें हरे टीम एक बार डुसी लीग के साब खेलती है। और जो डबल होते हैं उसमें जो होती हैं वो दो N bracket N-1 ठीक है अगर हमारे डबल होता तो यहाँ पर मैच्छो की संख्या 42 होती और अगर सिंगल होता है तो यहाँ पर कितनी होगी मैच्छो की संख्या होगी हमारी 21 ठीक है तो यह भी आज दिखेगा क्योंकि यह भी आपका कॉश्चन एक्जाम में आ जाता है इसकी बाद हम कि यहाँ पर दिखें कि फिक्शन कैसे तयार हुआ है सबसे पहले हम टीमों को लिख देते हैं यह पर एक टीमों को लिख देते हैं यह पर एक टीम के साथ मैच होगा तो यहाँ पर 1, 2 के साथ मैच होगा, 3, 4 के साथ, 5, 6 and 7 के साथ उसके बाद हम यहाँ पर लिखेंगे 2, 2, 2, 2, 2 यहाँ पर भी इसनी तरी इसके मैच होगा, 3, 4, 5, 6 and 7 Then 3, 3, 3, 4, 5, 6, 7 यहाँ पर हमने 4 लिखा, जो हमारे टीम है, यहाँ पर 5, 6, 7 है, यहाँ पर 5, 5, 6, 7, यहाँ पर 6, 7 17, 18, 19, 20 and 21 यानिके ये सही है हमारे जो matchों की संक्यार है 21 हमार पास यहाँ पर भी जो match हुए है वो कितने हुए है 21 हुए है अब हम देखते हैं हमार पास round कितने भी 6 है क्या हमार पास यहाँ पर भी जो letters पनी है वो 6 है यहाँ पर देखे सत्राइब 9-2 ये इसनिवर से क्या बोला जाता है इसलिए से क्या बोला जाता है अब बात करते हैं जो क्या कने ही पतेशानी हम तक क्यार ब्लकरिए करें दोन की बी case क्या है मिलते हैं तो जेंगे जो टमद ट्रॉ बात है कि पल्टकी कोषए से 6 जी कॉणि है loser को 0 यानि कि कोई भी point नहीं मिलता थरड है हमारा अगर कोई winner team है कोई बतला winner तो आएगी ही तो जो हमारी winner team है उसको 2 points मिलते हैं या नहीं तो draw को 1 point loser को 0 point and winner को 2 points मिलते हैं तो उसी पर हमारे team में winner घोसित होती है फिर ऐ यही आपके आफटेंघान करें नूका उट पिक्सर क मिल ऐ हैay। चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सस्क्राइब करें और इप्रेस बैल आइ нос, जरूर दाए जसके कि आपको नहीं वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सकें और हम अप अलग-अलग रोज नई वीडियो अप्लोड करते रहेंगे और आप उन्हें देख सके Thank you, thank you so much